हेलो दोस्तों, welcome to our channel the Flavour Feasts. आज हम लोग एक बहुत ही स्पेशल Bengali fish curry लेके आए हैं। आज हम लोग ये fish curry आलू और desibeans से बनाएंगे। बंगाली में desibeans को सीम बोलते हैं, तो जो fish curry इसको बोलते हैं Aloo Sim diye macher jhol। इस डिश का प्रिपरेशन बहुत ही सिंपल है, मसाला का यूज़ बहुत ही कम होता है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो मैंने यहाँ पे तीन पीस कतला फ़िश लिया है, आप चाहे तो रोहू या कोई दूसरा फ़िश भी ले सकते हैं आपके मनपसंद। उसके बाद थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी के साथ फ़िश पीसेस को दोनों साइड से अच्छे से कोट कर लेंगे। फ्राई करने में बहुत ही आसानी रहता है और टेस्ट भी अच्छा आता है कोट करने से ऐसे। अभी बाकी इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। दो मीडियम साइज़ का आलू और लगभग सौ ग्राम जैसा desibeans लिया है मैंने। आलू और desibeans को अच्छे से धो के क्लीन करके हम लोग इक्वल साइज़ के पीसेस में काट कर लेंगे। आलू को थोड़ा लंबे लंबे पीसेस में काट किया है और beans को ऐसे छोटे छोटे पीसेस में काट किया है। अभी ग्राइंडर में आधा इंची जैसा अदरक ले लेंगे और साथ में एक मीडियम साइज़ का टमाटर लेके अच्छे से ग्राइंड करके एक पेस्ट बना लेंगे स्मूथ। आप देख सकते हैं जो पेस्ट रेडी है बिल्कुल। तो अभी कुकिंग प्रोसेस शुरू करते हैं। मैं यहाँ पे दो से तीन टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल ले लिया गरम करने के लिए। तेल गर्म होने के बाद फ़िश पीसेस को हम लोग फ्राई कर लेंगे। दोनों साइड से लगभग दो मिनट जैसा मीडियम फ्लेम में फ्राई करेंगे, जब तक ना दोनों साइड के कलर ऐसे गोल्डन ब्राउन आ जाए। ज़्यादा फ्राई करने का कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम लोग करी बनाएंगे तो बाकी जो कुकिंग वो बाद में हो जाएगा फ़िश का। तो देख सकते हैं कि फ़िश के फ्राई हो गया, अभी हम लोग साइड में रख लेते हैं। उसके बाद आलू को फ्राई कर लेंगे। पहले आलू के साथ भी थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी ऐड कर देंगे ताकि प्रॉपरली अच्छे से फ्राई हो जाए। आलू के पीसेस को ऐसे ही स्टायर करते हुए हम लोग दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। उसके बाद हम लोग काटे हुए beans के पीसेस ऐड कर लेंगे और beans को भी फ्राई कर लेंगे। तो पहले अच्छे से मिक्स करके उसके बाद तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम में पकाएंगे। तो दोस्तों आलू और beans दोनों ही ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट कुक हो गया। अभी हम लोग एक प्लेट में निकल के रख लेते हैं। ऐसे प्रॉपरली पहले ही फ्राई करने से जो डिश का टेस्ट बहुत एनहेंस हो जाता है। उसके बाद उसी पैन में हम लोग और वन टेबलस्पून जैसा तेल ऐड कर लेंगे। तेल ऐड करने के बाद हम लोग दो तेज़पत्ता ऐड कर लेंगे, साथ में दो बीच में से काटा हुआ ग्रीन चिलीज, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। वन टीस्पून पाँच फुड़न, उसका रेसिपी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसके बाद तीस सेकंड के लिए हम लोग सौते कर लेंगे। नेक्स्ट हम लोग ऐड करेंगे पेस्ट किया हुआ अदरक और टमाटर, जैसे कि आप देख सकते हैं। उसके बाद फिर से तीस सेकंड के लिए हम लोग ये मसाले का सौते करेंगे। फिर हम लोग ऐड करेंगे वन टीस्पून जीरा पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और half teaspoon Kashmiri red chilli powder. बहुत ही अच्छा कलर आएगा इससे। मसालों को प्रॉपरली मिक्स कर लेते हैं। फिर हम लोग यहाँ पे हाफ टी स्पून जैसा शक्कर ऐड कर लेंगे टेस्ट को बैलेंस करने के लिए, और स्वाद अनुसार नमक। ध्यान रखना कि नमक हम लोग पहले फ़िश फ्राई करने के टाइम में और आलू फ्राई करने के टाइम में भी ऐड किए थे। ऐसे ही कंटिन्यूअस स्टायर करते हुए हम लोग दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में सारे मसालों को अच्छे से भून लेंगे। मसाले का भुनाई प्रॉपरली होना पड़ेगा। मसाला का भुनाई होने के बाद हम लोग फ्राई किया हुआ पोटैटो और beans को ऐड कर लेंगे। फिर हम लोग प्रॉपरली मिक्स कर लेंगे और फिर ढक्कन बंद करके दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम में पका लेंगे ताकि भुनाई बहुत अच्छे से हो जाए।
तो दोस्तों सब्ज़ी और मसाला का भुनाई बहुत ही प्रॉपरली हो गया। अभी हम लोग डेढ़ कप जैसा पानी ऐड कर लेंगे। पानी आप आपके हिसाब से ऐड कर सकते हैं, जैसे आपको ग्रेवी चाहिए उसी हिसाब से। पानी ऐड करने के बाद उबाल आने तक वेट करना है। जैसे ही पानी में उबाल आना शुरू हो जाता है, हम लोग फ्राई किया हुआ फ़िश पीसेस को ऐड कर लेंगे। अभी प्रॉपरली सारी चीज़ कुक हो जाए इसलिए हम लोग ढक्कन बंद करेंगे और सात से आठ मिनट के लिए लो फ्लेम में कुक करेंगे। तो दोस्तों सात आठ मिनट के बाद हम लोग देख लेते हैं ऑलमोस्ट डिश तैयार है। अभी और थोड़ा एनहेंस करने के लिए टेस्ट हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर और बहुत सारे फ्रेशली कटा हुआ धनिया के पत्ते ऐड कर लिया। धनिया के पत्ते से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इनकेस आपको धनिया के पत्ते पसंद नहीं है तो आप ज़रूर स्किप कर सकते हैं। अभी प्रॉपरली मिक्स कर लेते हैं और उसके बाद ढक्कन बंद करके दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम में कुक करेंगे। तो दोस्तों दो तीन मिनट के बाद अपना जो डिश है बिल्कुल बन के तैयार है। बहुत ही अच्छा फ्रेगरेंस आ रहा है, देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है। अभी हम लोग सर्व कर लेंगे। चावल के साथ गर्मा गर्म ये डिश खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। आप बिल्कुल ये डिश को ट्राई करिए अपने किचन में और अगर आपको अच्छा लगे तो कमेंट सेक्शन में बताइए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, उससे हम लोगों को मोटिवेशन मिलेगा और हम लोग ऐसे ही आपके लिए नए नए डिशेस लेके आएंगे।